और इस वाठ बड़ी खबर पाकिस्तान से बिल रही है। पाकस्तान पर इस ट्राइक हुई है उसे जुड़ी इस वक्त की बड़ी जानकारी आपको दे दें सो से ज्यादा लोगों के मारे जानी की खबर है मंगलवार को इरान ने पाकस्तान पर हमला किया था बलचिस्तान में आतंकी ठिकानों पर इरान की तरफ से स्ट्राइक की गई थी आतंकी ठिकानों को ने इस तरा बूद किया गया था और इस हमले से जुड़ी सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि जब पाकस्तान में इरान का हमला हुआ उससे ठीक 12 घंटे पहले स्विजलेंड में पाकस्तान की सरकार इरान के साथ अपने संबंधों को सुधारने की कोशिश कर रही थी स्विजलेंड के दावोस में पाकस्तान के कारिवाहत प्रधार मंत्री इरान के विदेश मंत्री से मिले और इस मुलाकात में स्केठीक 12 घंटे बाद पाकस्तान पर इरान का बड़ा प्रहार हो गया इरान ने आतंकियों के छिकानों को धुआ धुआ कर दिया रॉकेट और ड्रोन के जरीए इरान ने आतंकियों के छिकानों को ने सरब भूप कर दिया आतंकवादी गटनाय या आतंकवादी ऑपरेट कर रहे हैं उनके अगेंस्ट उपरेट करना चाहरा है और इस पेशली उस आतंकवादी संगठन जिसका नाम है जैसे अल अदल ये एक सुन्नी मिलिटेंट और्गिनाइजेशन है जो आईस के मदद से मिडल इस्ट में आतंक का महाल बढ़ाना चाहरा और इसके कुछ एलमेंट हो सकता है हिंदुस्तान के भी अगेंस्ट उपरेट करें इसी के तहत उसने बलचिस्तान पे एरिस्ट्राइक किया और ये मैसेज दिया कि जो भी आतंकवादी संगठन वो पाकिस्तान में उपरेट कर रहे हो चाहे वो सीरि करते हैं उनके अगेंस्ट वो इसी तरीके की एरिस्ट्राइक करते रहेगा ये हमेशा से टाइम एनगेंट प्रूव होता रहा है कि पाकिस्तान ऐसे ऐसी चीजें ऐसे कंडिशन प्रोवाइड करता है ऐसा सॉफ्ट गॉंड है जहां पर आतंकवाद पनपता है और बढ़त पनपता है और उनको नेबरिंग कंट्रीस में लांच करता है और New Zealand इंडिया के मारे सैयोगी संदीब बोलिसी ख़बर पर ज्याद hanya कानी के साथ जुड़े रहे हैं सीधे उनकारो करते हैं संदीब पाकिस्तान के अंदर यह हमला हुआ पाकिस्तान के अंदर गुसकर स्ट्राइक की गई यहाँ डेटा पाकस्तान जारी नहीं कर रहा की नुकसान कितना हुआ है कितने लोग मारे गए हैं और क्या कुछ डीटेल्स मिल रहे हैं फिलार कि यह कि कभी भी इस तरीके का ऑपरेंड कि जाते हैं इस तरीके है इस तरीके कि इस तरीकuses फाली जाते है और इस पूरी जानकारी लेकर ही इस्टाइक किया जाता है लेकिन वहाँ पे मरने वालों की संख्या जिनमें दो बच्चे बताए गए हैं तीन लड़किया घायल हुई है लेकिन जिस तरीके की रिपोर्ट्स आ रही है मरने वालों की संख्या बढ़ सकती है दो अलग अलग जगे पे स्ट्राइक हुई है यह बात तो साफ हो रही है कि इरान ने यह मैसेज दे दिया कि जो भी उनके अगेंस मिल्टेंट अब सवाल यह है कि इस तरीके से लेगा पाकिस्तान क्यूंकि यह जो भी अट्रैक हुए हैं यह बात बढ़ान कोशिश जरूर करेगा क्योंकि वह अगर सबसे ज़्यादा अगर कहीं आतंकी संगठन पलते फलते फूलते हैं तो वो पाकिस्तानी है तो अभी मिडिलीस्ट में जिस तरीके के हालात बने हुए हैं हमास और इसराइल की जंग के बाद से लगातार ये फैलता जा रहा है किस तरीके से इरान ने दो स्ट्राइक किये इससे पहले सीरिया में इसमानी के जो सालाना जब उसका उनका प्रोश्टेंजन था उस वक्त एक सरदान जिली समारो थी, एक साल पूरे होने की बर्ची थी, उस वक्त भी एक बड़ा आटैक किया गया है, इसमें कई लोग मारे गया है, और मैं चाहूंगी कि आप हमारे दर्श्रकों को ये भी समझ आएक तरफ स्विजलन में मुलाकात हो रही थी, पाकस्तान रिष्टे सुधारने की बात कर रहा था इरान से, लेकिन दूसरी तरफ ये हमला किया गया, ऐसे में क्या समझा जाए, इरान आखिर मैसेज क्या देना चाहता है पाकस्तान को, लेकि मैसेज तो साफ है, इरान की अगेंस लडाई लड़ सके, लेकिन ये जरूर है कि जिसने उसको नुकसान पहुचाया है, एक मैसेजिंग देने के लिए कि अगर कोई भी टर्रिस आउटफिट या कोई ऐसा स्टेट जो उसके अगेंस किसी भी तरीके की आपरेशन को कंड़क करेगा, तो उसका रिटैलि को मदद कर रहा है, चाहे हमास हो, हेजबुला हो, चाहे यमन के हूती हो, इन सब को वो सपोर्ट कर रहा है, अब आप समझिए कि यमन के हूती विद्रोही जिनके पास बहुत जादा असला नहीं हो सकता, वो बैलेस्टिक मिसाइल सक फायर कर रहे हैं, जितने भी रेट सी मे हैं, वो उन शिप्त को अटेक कर रहे हैं, तो एक बात तो साफ है कि इरान उन सारे जो आतंगी संगठन है, उनको मदद कर रहा है, लेकिन ये भी मैसेज दे रहा है कि किसी ने हमारे अगेंस कोई एक्शन किया, तो उसका यही अंजाम होगा, और यही हम लोगों ने और और श्रूकरी आपका यह तेमाम डीटेल्स अम तभ पहुंचाणे के लिए. और अब बात करते हैं श्री राम महापर्व कीजिया आयोध्या नगरी किस तरीके से राम लला के स्वागत के लिए तैयार हो रही है इसकी एक एक जलक नियूज जेचन इंडिया पर लगातार हम आपको दिखा रहे हैं तैयारिया पूरी की जा चुकी है क्योंकि अब चंद द आयोध्या में तैयार हुए फ्लाइ ओवर से राम मंदर की तस्रीर साफ दिखाई देती है संभावना है कि जब प्रिधार मंदरिया योध्या आएंगे तो उनका काफिला इसी फ्लाइ ओवर से गुज़रेगा और वो तस्वीरे हम आप तक पहुचाने जा रहे हैं